जी दोस्तों, वेलकम है आपका आपके अपने चैनल पर। और जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। भाइयों, जो कीरी फीमेल और वाइट मेल दोनों पेयर जो ताज में लगाए थे, ये फीमेल ने एग स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है। तीन चार एग दे दिए हैं, मुझे लगता है इसने फिर अंडा देना है। अगर मुर्गी ऐसे करे ना दोस्तों, केज के आगे नज़दीक आकर, तो फिर उसने एग ही देना होता है। ये देखें, मैंने केज को ओपन कर दिया, सो अब ये जाकर ना इस क्रेट में बैठेगी, देखना ये क्रेट में बैठ जाएगी, फिर आप चाहे केज बंद कर दे, ठीक है। और बाकी बर्ड्स भी देख लें। ये दोस्तों मेल, इन्हें मैं पहले छोड़ लेता हूँ क्योंकि ये दूसरे बड़े मेल से ना वाइट से लड़ता है थोड़ा। ये फीमेल जो कुड़क हुई है, इसे भी अब जो है किसी मेल के साथ लगाते हैं। बाकी ये दो दो जो मेल है, ये अभी थोड़ी एज कम है, अभी ब्रीडिंग के लिए तैयार नहीं है पूरी तरह, अभी शॉर्ट थोड़ी एज कम है। सो जो फीमेल ब्लैक है वो लगाई हुई है दोस्तों इस मेल के साथ, और जो वाइट है ये अभी कुड़क है। बच्चों का भी शौक करवाता हूँ। भाई जो नए इस चैनल पर भाई ऐड हुए हैं, मैं इस चैनल पर दोस्तों डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो बनाता हूँ आपके कमेंट के बिहाफ के ऊपर। और एक भाई ने कमेंट किया था कि जो मुर्गे होते हैं वो लड़ते हैं, तो हम उनको कैसे रखें एक साथ। दोस्तों मुर्गों को एक साथ जो लड़ते ज़्यादा हैं उनको रखना थोड़ा मुश्किल होता है, उनको अलग ही छोड़ना पड़ता है, क्योंकि अगर उनको इकट्ठे रखना हो तो फिर उनको फ़ाइट उनकी करवानी पड़ती है, क्योंकि फ़ाइट होगी तो एक भाग जाएगा आगे लगा लगकर, ठीक है, और एक जो है वो विन कर जाएगा। सो फिर वो आप छोड़ सकते हैं, लेकिन वो जो मुर्गा है ना जो भाग जाएगा, हार जाएगा लड़कर, वो फिर डर कर ही रहेगा, अच्छे से नहीं घूमेगा। इसलिए मैं यही कहूँगा कि मुर्गियाँ तो इकट्ठी एक मेल के साथ लगा दें, थोड़ा एक दो दिन करेंगी, बाद में सेट हो जाएंगी अपने आप, ठीक है। मुर्गियों को आप केज में एक मुर्गे के साथ बंद कर दें, चाहे मुर्गी उन्हें मारे कुछ भी करे, वो नहीं कोई इतना मैटर हैगा। लेकिन ये है कि अगर मेल है तो मेल को आप थोड़ा जो है दूर ही रखें दूसरे मेल से, सो उसे अलग छोड़ें और उसे अलग छोड़ें, ठीक है। पेयर में आप दो फीमेलें इकट्ठियाँ कर सकते हैं, वो भी दो तीन मिनट हो सकता है, ज़्यादा भी लड़ें, एक दिन पूरा लड़ें, ठीक है। थोड़ा बहुत लड़कर ही उन्होंने सेट होना है, और इसका कोई इलाज नहीं होता कि हम उनको कोई मेडिसिन दे दें कि वो ठंडी हो जाए, कोई ये नहीं कुछ होता। यही है कि उन्होंने एक बार फाइट कर कर, ठीक है, फिर ही सेट होना होता है। ये लेकिन ये है कि फ़ीमेल जो होती हैं वो जल्दी इकट्ठी हो जाती हैं कंपेयर टू मेल, ठीक है।
मेल थोड़े जो है वो नहीं इकट्ठे होते, या फिर दोस्तों इकट्ठे बच्चे निकले हों एक साथ हो, जैसे मेरे अंदर जो परिंदे केजेस में बंद हैं उनमें ऐसा है कि वो इकट्ठे निकले हैं सभी, तो वो नहीं एक दूसरे को मारते। parrot beak aseel सभी मिक्स रहते हैं। सिर्फ दोस्तों ये मेल है, एक नया ऐड किया था, आपको पता ही है टेम्पर टेल में। सो ये लॉन्ग टेल वाले मेल को अपना थोड़ा मारता है, दूसरे असीलों से भी थोड़ा लड़ता है, सो इसे अलग ही रखा है, पूरे फार्म से ही अलग है ये मेल। क्वालिटी बहुत अच्छी है, टेल जो है वो टूट गई है, टेल निकालेगा। बीक तो इतनी अच्छी है कि बिल्कुल पैरेट है दोस्तों, ये बिल्कुल ही पैरेट है। क्वाइन हेड बहुत अच्छी क्वालिटी में है दोस्तों, ये वाइट नोक नली है, हल्की येलो कह सकते हैं, प्रॉपर वाइट नहीं है, लेकिन इसके बच्चे उम्मीद है वाइट आने के कि वाइट नोक नली में ही आए। और बच्चे इसके दोस्तों वाइट ही आए हैं, आपने देखा ही होगा। बच्चे इसके जो है एक वाइट आया है, ये देखें पहले बैठा हुआ है ये बच्चा इसका ही है दोस्तों, ये देखें मुर्गी आ जाती है आगे। बाकी पीजन्स भी देखें, ये देखें एक पेयर ये लगा है, ये भी मेल जो है फीमेल इकट्ठे बैठे हैं, अंडे रख देंगे ये भी। कुछ परिंदे एक पेयर ये है, एक पेयर ये है, एक पेयर ऊपर बैठा है। ये सभी ने अभी अंडे रखने हैं, क्योंकि जो सावन का महीना होता है ना दोस्तों, ये जो मौसम चल रहा है बारिश का, इस महीने में सभी बर्ड्स एनिमल्स जो हैं वो ब्रीडिंग करते हैं और बच्चे जो वो निकालते हैं, ठीक है। सो ये, ये भी सीज़न बेस्ट है ब्रीडिंग के लिए। एक ये है और एक फेब मार्च है दोस्तों, बसंत का सीज़न जो होता है, ठीक है, फेब मार्च, आ, सर्दी के बाद और गर्मी से पहले जो आता है ना मौसम, वो बहुत अच्छा होता है। उसमें आप बर्ड भी ऐड कर सकते हैं और मौसम भी बहुत अच्छा होता है। बाकी मिलते हैं दोस्तों फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।